ये चीज आपके बालों को इतना तीजी से लंबा बनाएगा कि पूरी दुनिया देखती रह जाएगी सिर्फ इस नुस्खे को अपने बालों पे लगातार तीन दिन तक इस्तमाल करें आपके बाल कुछ इस तरीके सो जाएंगे नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूटीब चैनल नुस्खडवे पे दोस्तो आज के इस वीडियो में आप जानोगे कि कैसे आप अपने बालों की लंबाई को सिर्फ कुछ ही दिनों में बढ़ा सकते हैं दोस्तो अगर आप चाहते हैं कि आप बहुती कम दिनों में अपने बालों की लंबाई को बढ़ा पाएं साथ-साथ अपने बालों को बहुती तेजे सा लंबा गनाव मजबूत बना पाएं तो वीडियो का इंड तक जरूर देखें आज के इस वीडियो में सिर्फ आपको तीन चीजों का इस्तमाल करना है और तीन चीजों की इस्तमाल से अपने बालों की लंबाई को बढ़ाना है तो चेले दोस्तो टाम ना गात हुए डिरेक्ली आज के वीडियो श्टार्ट करते और आपको बताते हैं कि कैसे आप इस नुस्के को तयार करोगे तो दोस्तो नुस्का तयार करने से पहले मेरी आप से एक छोटी रिक्वेश्ट है कि अगर आपने भी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल नुस्का डिव को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी के भी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दे और साथी जाथ बाजू के घंटे पर क्लिक करके हमारी नहीं ने नोटिफिकेशन पाते रहे हैं तो चलिए डारेक्ली इस वीडियो को इस्टार करते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे आप इस मुस्के को तयार करोगे तो दोस्तो यहाँ पर जो हम चीजों के इस्तमाल करेंगे वो बिल्कुल नैचुरल होगी और आराम से आपको अपने घर पे मिल जाएगी तो यहाँ पर जो हम सबसे पहली चीज इस्तमाल करेंगे वो होगा दोस्तो तेल दोस्तो यहाँ पर हम तेल का इस्तमाल करने जा रहा है मैं यह नहीं बोलता कि यह जो मैंने जास्मीन का तेल लिया है पैरशूट का आप इसका ही इस्तमाल करो दोस्तों जो आप रोजाना अपने बालों पर इस्तमाल करते हैं उसी तेल कापिया इस्तमाल कीजिए तो दोस्तों हम यहाँ पर अपने बालों के हिसाब से एक से डेड़ चमच और दो चमच लेंगे तो मैं आपर डेड़ चमच इस्तमाल कर रहा हूँ तो दोस्तो मैंने आपर डेल चमच जो है यहाँ तेल डाल दिया है आप जो हम दूसरी चीज़ इस्तमाल करेंगे वो दोस्तो विटामिनी का कैपसुल दोस्तो विटामिनी का कैपसुल हमारे बालों की लंबाई को पड़ाता है हमारे बालों को घना करता है और बहुत ही तेज पूरा यहां डाल देते हैं तो यहां पर हम चकू की मदद से चोटा से उपर एक छीरा लगाएंगे तो हमने है पर चोटा से चीरा लगा दिया और यहां पर पूरा विटामीन का कैपसूल डाल देना है दोस्तों इस कैपसूल से हमारे बालों की लंबाई बढ़ेगी हमारे बाल बहुत ही तेज़े से घने होंगे तूटना बंद होगा नैचुरल करीके से हमारे बाल काले होंगे दोस्तों विटामिनी का कैपसूल हमारे बालों को घना वो मजबूत वो लंबा बनाने में बहुत ही ज़्यादा कारगर होता है तो हम यहाँ पर विटामिनी का कैपसूल सिर्फ एक इस्तमाल करेंगे गर आप लड़की हैं अगर आप ज़्यादा यहाँ पर यह जो तेल है इसका इस्तमाल कर रहें तो आप यहाँ पर यह जो विटामिनी का कैपसूल है यह दो कैपसूल का भी आप यहां इस्तमाल कर सकते हैं तो हमने यहां पर एक कैपसूल डाला है अब जो हम अंतीम चीज़ इस्तमाल करेंगे वह दोस्तों यहां पर आप जो फ्रेश वाला इलोवेरा जल रहता है उसको भी आप ले सकते हैं अगर आप चाहे तो आप इसका इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर जो हम यह एलेवेरा जेल है उसका दोस्तों थोड़ा सा मात्रा मतलब आदा चमच के लगवाग यह जो एलेवेरा जेल है उसका इस्तमाल करेंगे हम यहाँ पर एलेवेरा जेल डालने के बाद हमें यह एलेवेरा जेल के बाजू में और बाजो में रखने के बाद हमें इन सभी चीजों का अच्छी तरीके से मिला लेते हैं देखें दोस्तों आपको कुछ इस तरीके से इस नुस्के को अच्छी तरीके से मिलाना है वीडियो का एंड तक देखते रही है अगर आप अभी तक इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो का एंड तक देखिए आप बहुती अच्छा ट्रिक भी सामने जानोगे जिसके इस्तमाल से आपके बालू के लंबाई और तीजी से बढ़ने लगेगे तो दोस्तो हम इस वीडियो में आपको बताएंगे और आगे कि कैसे आप इस नुस्खे को इस्तमाल करोगे किस समय इस्तमाल करोगे और किस तरीके से इस्तमाल करोगे तो दोस्तो ये जो नुस्खा है डेली जब आप नहने जाते हैं उससे 15 मिनट पहले अपने बालों पे लगा लीजिए और दोस्तो नहा लीजिए और रात को दोस्तो जब आप सोने जाते हैं तो अपने बालों पे इस नुस्खे को लगा कर सो जाएए सुबहतागा आप देखेंगे कि आपके बाल में एक नया गलो आने लगेगा आपके बाल शाइनी हो जाएंगे शाथी साथ आपके बालों की लंबाई धीरे धीरे करके बढ़ने लगेगी और दोस्तो जणना भी बहुती तेजे से कम हो जाएगा इससे आपको किसाइट इफेक्ट नहीं होने वाला है इसके सिर्फ इस्तमाल से आपके बालों की लंबाई बढ़ेगी बाल लंबे होंगे वो मजबूत हो जाएंगे तो दोस्तों इस वीडियो आपको अगर अच्छा लगा तो अभी काभी इस वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शियर करें मिलतों आप सीजी प्रगार के कोई नए निसकर टेप्स के साथ तब तक के लिए नमस्कार